तो गाइज आज़ों आगे अपने पढ़िया माइंकेपसरीज में और गाइज लास्ट टाइम के गलती के वज़े से अपना ये आईरन का आर्मर चला गया और हम लोग इने लास्ट एपिसोड में वीच को मालता जिसमें से अपने को कुछ नहीं मिला था और पिलेजर आउटपोस्ट में से भी कुछ नहीं मिला मतलब वो पुरा वेस्ट था उल्टा अपनी चीजे चली गई तो अभी मैं सोचो हम लोग इना आईरन की फिर से अपने शूज आइंड पैंड बना देते हैं ये लोग बना दी अभी पैंड ले दे अभी अपना बंदा कंप्ली ठेड़ी हो गया बाकी आईरन रग देता हो मैं इधर उल्टा अपना एना लास्ट एपिसोड में ज्यादा लास हुआ तो आज हम लोग एना एक अपना एनिमल फार्म बनाने वाले एक्तम ऐसा बड़ी आसा मेडिवाल टाइप का डिजाइन अभी हम लोग चलते हैं अपने फार्म पे देखते हैं का हालत क्या है काइस फार्म तो अपना कुछ बड़ी ने रहा है तो अभी अपने को इना बहुत साही लग रिया है चाहिए क्योंकि काइस बहुत ज़्यादा बड़ा हम लोग एन्वें फार्म बनाने वाले मुझा पता आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा अपने को इन्चांट्मेंट रूम कंप्लिट करने के लिए ना मतलब लेदर लगेगा यानि की बहुत सारे काउस भी लगने वाले और पिपर बीट चाहिए उसके लिए ना एन्चांट्मेंट रूम थोड़ासा डिले हो सकता है और बाई साब ही ये को पिक क्या देख रहा उसके लिए एक्चुली गाइस बहुत सारे विलेजर्स चाहिए होंगे वो विलेजर्स लाने के लिए थोड़ी सी तक्लिब होने वाली इसलिए मैं सोचा थोटा सा एक दो एपिसोड के बाद ही हम लोग आईरम फार्म बना देते और राइट भाइस आप तो अपने मास अल तकि दूर से भी दीख सके यार अपने को अपना फार्म वैसे आपको पता है वने गोड़े के लिए घर तो बना है बट वो बिचारे को मैं इतर लगता हूँ क्या करें वैसे इसके लिए इतना बड़ा घर है यह देको एक्टम फ्री प्रीच का गरे इतर पानी भी एक क्या पास सही लगे गया तो अभी हम लोग फटार से सो लेते फिर सुबह आपने को बहुत सारा कोबर्स्टों जन्टेट करना है काईस बोलने से पहले मुझे पता है सुबह नल यह लोग सुबह हो गई अपने बास खाना कम है इसको ओके यह देको इधर खाना है तो अभी अपना है ना तूटे फूटे विलेज में जाते है और उदर से ना कोबर्स्टों जमा कर लेते वो देको उदर है ना मुझे पंपकिन दिख रहा है एक काम करता हूँ पंपकिन भी उठाई लेता हूँ और ओल राइट दो देको उदर उपर ही चलते हैं फिर हम लोग इधर बोट रखते थे हैं यह देखो भाई साब इधर मैंने पहले से ही टॉर्चेस लगा के रख दी अपने को कोल भी मिलने वाला है और बहुत सा कुबर स्टोन भी इधर कैस मैं सोचो हम लोगे ना जब तक यह माइनिंग करते हैं ना तब तक ना कुछ स्टोन बना लेते हैं और टोटल दो फरनेस ले लेता हूँ इदर रख देता हूँ उसके बाद में अपने बास कोल तो भाई बहुत ज्यादा है और अपनी एक पिकेक्स तूट गई और एक पिकेक्स मैं ध्यानी ने दिया था यह देखो काईस दुस्री पिकेक्स भी तूट कई अभी देखते हैं अपने पास कितने स्टोने ओके यह भी रख देता हूँ उसके बाद में इस में भी देखते है प्रसे बहुत ज़्यादा स्वेंसलो हो रहा है एक काम कर देता हूँ और एक फरनेस बना देता हूँ यह बाइसाब अपना विलेचर बिच्छारा विलेचर विलेचर वाल राइट ट्रेडिंग करना चाहता है बच कुछ बख्वास चीज़ ही है इसके बास तो अपने बास सिर्फ दो यह लगता है यह देखो एक इदर एक उदर था भाई यह क्या करता है देखते हैं कुछ अच्छी ट्रेडिंग तो नहीं कर रहे है यार मजा ही नहीं आता है यह लोग गाइस रात हो गई है तो अब भी हम लोग सो लेते हैं फिर अपने को सुबह अपन स्टोन का क्या करना है ओके देखते भाई साब है वैसे इनफ है तो कई सभी हम लोग चलते अपने बोट हाउस और ढूंटे एक बड़ी यासी जगह जीदर हम लोग अपना एन्यूल फार्म बना सके इधर तो मुझे नहीं लगता जगह है इधर अलगरी हम लोगों आपने घो ज stellा है तो मैं सचोंचों अभी अमलों फिर से ना आई रंग की कुछ चीजह बना देते है अ और पैस आइप अपने को इना भाई आभी यह पानी भी अपने को भर देना है पूरा तो अभी हम लोक इना यह जया शह क्छाना इन फोरा देते हैं और फिर से राथ होने वाद को था आपने ही पड़ेगा आल राइट तो अभी हम लोग फिरावाट से सो लेते हैं यह देखो गाइस सुबर हो गई तो अभी सबसे पहले ना थोड़ा सा खाना बानी हो जाए ऊदेखो गाइस स्केलेटन जूम्बी से बाहर वे उदर एटार भाई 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 तो अपने पार में आपने आपने कोबर स्टोन आ गया तो अब यह अच्छा नहीं लगेगा इसलिए मैं सोच ओ फिर से इसको माइन कर लेते क्या करें गया दिमाग लगाना पड़ रहा है क्योंकि मैंने सब इना स्टोन बना दिया कोबर स्टोन बचा ही नहीं हाल राइट तो अपने वास कोबर स्टोन आ गया तो अभी हम लोग इना इदर कोबर स्टोन लगा देते यह बीच में ऐसा तीन-तीन कोबर स्टोन लगा देंगे हम लोग यह लोग पूरा अपना पिछे का वाल बन रहा है एक्चुली बोलू तो अभी आपने को इना चाहिए थोड़े से फेंसेस तो मैं फेंसेस बना लेता हूँ तो अभी अपने को इदर से एक तो तीन चाहर पाच फेंस और फिर एक ब्लॉक लगा देना है सब चगह पर करना है अपने को यह देखो भाई साब हम लोग उने पार्टिशन बना दिये वैसे अच्छा दिख रहा है अ आफ तो अपने को पाची गेट यह थे मैंने ध्यानी नहीं दिया क्यूंकि 6 पिल्लर थे मतलना पाची कर ट आने वावले तो ठीक है एक एक अब यह पने को यह पिल्लर है ना दो ब्लॉक हाई करना है सेम यह वाला भी करना है यह देखो काइध अबी तक इतना हो गया मुझ अच्छा लग रहा है वैसे और पीछे वाले जो पिल्डर है यह तीन ब्लॉक मतलब टोटल चॉय ब्लॉक हाई बना देने यह देखो काईस बना दिये ओ भाइस आप थोड़ी सी लगी आपने को वैसे फेसे रात होने वाली है ऐसे हम लोग यह को बस्टोन लगा देंगे एक बढ़िया सा लुक आ जाएका भाई यह देखो क्या साही लग रहा है तो अभी रात होने वाली है तो अभी हम लोग चलते हैं अपने बोट आउस सो लेते हैं आप लोग सोचे होंगे कि मैं बेर क्यों नहीं लाता हूँ इदर दूसरा तो वैसे अपना बोट आउस बहुत ह आप लगाने अभी काई अपने को रूफ बनाना इसलिए अभी हम लोग इना इधर ऐसे अपने स्लैप लगा देंगे यह देखो एकतों बड़ी आलुक आने वाला है कुछी भी बना दिया इसका अभी हम लोग इसको भी फिल कर देने वाले पूरा आइस कुछी भी बहुत ज्यादा स्लैप लग रहे है अपने स्लैप भी खतम हो गई यह देखो बाई और स्लैप बनाने पड़ेंगे वैसे यह अच्छा लग रहा है मुझे डिजाइन अपना एक तो मेडिवर स्टाइल का डिजाइन है यह देखो बाई साब रूप एक तम अच्छे से ढग दिया ह थोड़ा सा इधर भी लगा देता हूँ मैं तो अब भी हम लोग यह मिडल वाला है इसका थोड़ा सा लूप चेंज कर देते तो यह मैं पूरा हटा देता हूँ इधर से और इधर ऐसे यह स्लैप इधर एक आएगा फिर इतर एक सेम उस साइड भी करना है अपने को और फिर इसको हटा देंगे हम लोग यह देखो ऐसा लगेगा कुछ बढ़िया लग रहा है वैसे ओके काईज अभी अपने को नहीं यह पीछे तक लेके आना है पूरा रूफ कंप्लिट होना चाहिए नहीं तो गाईज बारीश के सकती है ना इधर ओके काईज तो अभी अपने को अच्छली पीछे भी एना इधर ऐसे स्लैप लगा देना है और फिर से रात होने वाली है उससे पहले ना में एक काम कर देता हूँ इसको भी भर देता हूँ यह देखो गाईज अभी तक इतना हुआ है एक मेडी हटा देता हूँ ताकि आपको दीख सके वैसे रात ही होने आपको कुछ नहीं दिखने वाला तो गैस अभी हम लोग चलते अपने फिल से बोट हाउस भाई खोड़े किदर आजा फड़ा वाज़ा चल गाई सोना है अपने को ओल राइट काई सुबह हो गई थोड़ी सी हंगर मुझे लगता है तो थोड़ा सा हम लोग ना कुछ खा लेते हैं अपने बाद दो ही बच्चे वैसे अपना खोड़ा पाई बीचारा खोड़ा इदर ही रहता है दया आती उस पर कोई नहीं वैसे उसके लिए इतना अच्छा घर जो बनाया तो मुझे नहीं लगता है इसको कुछ प्रॉब्लम ये भाई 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 अपना अनिमल फार्म वेसे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है आके बहुत ज़्यादा जग्ये छोड़ी और भाई अभी अपने को ये जो अंदर के गैप ना ये भर देने ये देको ऐसे ये लेको काईस मेने गैपस भर दिये तो ये अप्पी है ना काईस कुछ भी अच्छा लगा अभी संद्राइज हो रहा है तो उसमें भाई रिफ्लेक्शन में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और एक्षिली अपने को इदर भी ना भर देना है नहीं तो ये अजीब लगेगा थोड़े से मुझा लगता है अपने इदर आइक स्लैप्स लगा अच्छा सा लुक आगया इसको और थोड़ी सी टॉर्चेस भी बना देते हैं और भाई साव इतनी टॉर्चेस बना दी एक्चुली इसमें थोड़ी सी रख देता हूं मैं बस अभी इसको नहीं हम लोग पूरा लाइट अप करने वाले इदर ऐसे टॉर्चेस लगा देते हैं क्या अच्छा लग रहा है एक मीट अपने वाज जगह कमें एक्चुली मुझे एना एक चेस्ट की जरुवत है ओल्राइट सब रख दिया तो अभी हम लोग इना यह जमा कर लेते हैं अभी फिर से मैं सब लगा देता हूं इधर साइड में मेलन आइंग एक्चु अपने अपने अनिमल को लाने के लिए लगेंगे लीड तो लीड तो भाई ऐसे नारमल नहीं मिलने वाले लीड के लिए गाईज अपने को एना एक ट्रेडर मिलना चाहिए तब हो जाएगा काम गाईज यह देको मैं सोचाओ थोड़े से गाई बहस सब इधर से लेके गलती से मारा मैंने इसको आजाओ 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 आज मुझे इदर बड़ा होल नहीं चाहिए मत फट यह लो हम लोग आ गए बोट आउस और पहले सो लेते फिर सुबह हम लोग ना थोड़े से और अनिमल्स लाएंगे इदर थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया है थोड़ा सा आजा बाई तू भी आजा एक में तू यह आजा अजा अंदर अरे यार इसको भी बूला लिया तुने यह देखो इसके अंदर एक शीप रखे शीप को बाहर निकलना बट मुझे डर लग रहा है यह सब बाहर निकल अच्छली एक फेंस लगाना चाहिए एक सेंड बाई साब अल्राइट तो काईस अपने को फेंस लगाना ही पड़ेगा नहीं तो यह देखो भाईस आप आराम से बहार निकल रहे अरे इतने जोंबी किदा से आ रहे आज क्या हुआ है यह आल्राइट तो अभी मैं चला बा वो मुझे नीचे कमेंट में चलो बता देना फिर अभी के लिए यही रुकता हो गाइस मिलता में अपको नेक्स टूडिया में फिर आल के लिए बाई गैस